नमस्कार, गुड मॉर्निंग बच्चों, स्वागत है आपका। आज की यह फर्स्ट क्लास है। फर्स्ट क्लास है आपका AWES। क्या है ये AWES, कौन सी पोस्ट निकली हुई है, क्या एग्जाम पैटर्न है, क्या सिलेबस है, कैसे क्वेश्चन पेपर आएंगे, उस क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चंस का लेवल क्या होगा। आज हमारी ये क्लास इसी को समर्पित है। मैं मनोज कुमार, experience near about 15 year for competitive examinations field. हम आपको दो सब्जेक्ट इसमें कवर कराएंगे बच्चों, एक पोस्ट ग्रेजुएशन Economics और एक पोस्ट ग्रेजुएशन हिस्ट्री। तो आप कितना जानते हो AWES के बारे में, कोई एग्जाम पीछे दिया है या नहीं दिया है, या पिछला एग्जाम हम देते हैं, कोई भी एग्जाम देते हैं तो पिछले एग्जाम की नॉलेज हमें होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। आर्मी वेलफेयर एजुकेशन सोसाइटी, इसके तहत अभी हाल ही में PRT, TGT और PGT तीन लेवल की पोस्ट निकलती है। ठीक है, तो जो आर्मी वेलफेयर सोसाइटी है वो आपका primary teacher, trained graduate teacher और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की पोस्ट निकालती है। इसमें हम पहली से पाँचवीं, फिर छठी से दसवीं और फिर नौवीं, दसवीं आजकल तो मिक्स हो जाएगा, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं आपका पोस्ट ग्रेजुएट और छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं आपका ट्रेंड ग्रेजुएट, ये पोस्ट निकली है। इन पोस्टों में जो आर्मी पब्लिक स्कूल है वहाँ पर आपकी पोस्टिंग होगी। मुझे ये बताओ थोड़ा सा कि हम ये क्लास सीधा ही शुरू कर देंगे, चलो भाई ये सब्जेक्ट है आ जाओ शुरू करते हैं पढ़ना, या थोड़ा सा हमें दो चीज़ें कंफर्म क्लियर होनी चाहिए। जब भी हम कोई एग्जाम देते हैं बच्चों तो इसमें दो चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। एक कि उस एग्जाम का पैटर्न क्या है, एग्जाम का तरीका क्या है। दूसरा, उस एग्जाम से संबंधित सिलेबस क्या है। ये दो चीज़ें पता होना चाहिए। और हम आपको क्या पढ़ाएंगे, PGT Economics. इस क्लास में Economics के बारे में थोड़ा सा हम बेसिक एग्जाम पैटर्न, क्वेश्चन का तरीका, क्वेश्चन पूछने से संबंधित प्रोबेबिलिटी, संभावनाएं क्या हैं और कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो अगर आप लाइव क्लास से लाइव क्लास से कनेक्ट हो चुके हो तो थोड़े बहुत बच्चे जो भी हैं, हालांकि फर्स्ट क्लास है, इंट्रोडक्टरी क्लास है, यहाँ ये संभावना कम होती है कि बच्चे कम जुड़े, लेकिन कोई भी जुड़ गया है तो एक बार हाय हेलो जो भी मैसेज हो हो जाए, क्योंकि इंटरेक्शन के बिना बच्चों क्लास क्या होती है, अधूरी होती है। इंटरेक्शन का मतलब क्या है, एजुकेशन साइकोलॉजी आपने पढ़ी होगी तो उसमें भी हम बताएंगे। तो एग्जाम पैटर्न क्या है बच्चों, इसमें जो एग्जाम पैटर्न की बात करें हम तो यहाँ टोटल क्वेश्चन आपके वो आएंगे 200। जैसा कि आजकल नेट का ज़माना है, सब बच्चों को पता है, धड़ाधड़ पीडीएफ मिल जाएंगी आपको, लेकिन वो एक ऑन एवरेज है कि, लेकिन एक प्री पार्टी भी है, टीचर को भी बताना चाहिए। 200 क्वेश्चन में बच्चों आपका क्या होता है, नेगेटिव मार्किंग भी इसमें बता रखी है और वो है वन बाय फोर। तो अधिकतर बच्चे तो पहली गलती क्या कर देते हैं, तुक्का मारना शुरू कर देते हैं जो नहीं आता, ठीक है। और वो तुक्का ऐसे मारते हैं कि बाद में पता चलता है अरे यार नेगेटिव मार्किंग थी, गड़बड़ हो गई। तो जो आपके चार क्वेश्चन गलत हो गए तो जो आपने सही किया वो भी चला है, यानी कि 200 क्वेश्चन आएंगे जिसमें से वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग होगी और आपका उसी हिसाब से स्कोर बनेगा। अब एग्जाम पैटर्न में और क्या है, इसका पार्टिसिपेशन, पार्टिसिपेशन बोलें या क्लासिफिकेशन बोलें, वो कैसे दे रखा है वो भी समझना जरूरी है। सिलेबस तो हम करेंगे ही, तो थोड़ा सा एग्जाम का जो पैटर्न है वो हम डीपली डिस्कशन करेंगे और वो कैसे है बच्चों, किस हिसाब से वर्गीकरण है, ये आपका पता होना चाहिए। और वो चार सेक्शन इसके, ठीक, इसके जो सेक्शन है वो किस तरह बटे हुए हैं, बेसिकली तो तीन सेक्शन है एग्जाम पैटर्न के, ठीक। वो सेक्शन देख लो कौन से हैं, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। ये तीन सेक्शनों में आपका एग्जाम आए, ठीक। जो सेक्शन ए है वो है basic GK and current affair. अब थोड़ा सा मैं हिंट आपको देता चलूंगा कि एग्जाम की तैयारी कैसे करनी है। Basic GK and current affair. अब ये basic GK and current affair मतलब क्या? अभी हाल ही में हमारे माननीय देश के प्रधानमंत्री मोदी जी किसी यात्रा पर गए हुए हैं, उस यात्रा से संबंधित क्वेश्चन भी आ सकते हैं। दूसरा इंटरनेशनल और नेशनल लेवल पर, तो जहां हम इसकी बात करते हैं कि इसमें कौन सा कौन सा होता है बच्चों, नेशनल एवं इंटरनेशनल जो है वो सारा कवरिंग होती है। जैसे कोई कमेटी बैठी है, कोई आयोग बैठा है, कोई रिपोर्ट आई है, पर्यावरण के मुद्दों से संबंधित कोई इंटरनेशनल नेशनल समिट हुआ है, सीओपी क्या है, है ना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की मीटिंग क्या, जी ट्वेंटी का समिट, जी एट का समिट, जी सेवन का समिट है, अफ्रीकन यूनियन का समिट, ऐसे ही या राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री की यात्राएं या भारत में आने वाले कोई विदेशी मेहमान, कोई महोत्सव, कोई आयोजन, कोई स्पोर्ट्स, कोई अवार्ड, कोई रिवार्ड, ये सारी चीज़ें, कल्चरल एक्टिविटी, सब चीज़ें, सैन्य गतिविधियां, डिफेंस की, स्पेस की, नेवल की, ये सारे मामले, operation, technique, research and development, सब चीज़ें आ गई। इनसे संबंधित जो मुख्य पॉइंट होते हैं वो आपके पार्ट आते हैं। और सेक्शन ए में आएंगे बच्चों, क्योंकि टोटल क्वेश्चन क्या है आपके 200 क्वेश्चन, तो सेक्शन ए में आएंगे 10% क्वेश्चन, सॉरी पाँच परसेंट क्वेश्चन। तो पाँच परसेंट क्वेश्चन का मतलब हुआ आपके क्वेश्चन हो जाएंगे 10, तो 10 क्वेश्चन आपके सेक्शन ए में आते हैं। क्लियर? तो यानी कि 10 क्वेश्चन आप करंट अफेयर के करने पड़ेंगे, और कोई चारा है नहीं। दूसरा आपका आता है सेक्शन बी में। सेक्शन बी में आता आपका एजुकेशन, साइकोलॉजी एंड पेडागोजी, ठीक, प्लस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी खासकर 2020, प्लस नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, जो पाठ्यक्रम का फ्रेमवर्क का सिस्टम वो, या न्यू डेवलपमेंट, कोई भी न्यू पॉलिसी आई हो कोई एजुकेशन से संबंधित, उससे संबंधित। इसमें आप क्या आते हैं बच्चों 10% क्वेश्चन, और 10% का मतलब हो गया 20 क्वेश्चन, यानी कि 10 ये 20 हुए, टोटल हो गए 30। तीसरा बच गया बच्चों सब्जेक्ट्स, और सब्जेक्ट में आपका जो भी आपका सब्जेक्ट है, रिलेटेड सब्जेक्ट, रिलेटिव सब्जेक्ट, तो उसमें आएंगे 170 क्वेश्चन, यानी ये हो गया आपका 170 क्वेश्चन आएंगे और ये होगा 80%। इसका मतलब सारा दारोमदार आपका किस पर आ गया, सब्जेक्ट पर। अब वो आपका सब्जेक्ट कोई भी हो भाई, हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, Economics हो, ज्योग्राफी हो, है ना, संस्कृत हो, इंग्लिश हो, पीजीटी के हिसाब से। ऐसे ही टीजीटी का भी पैटर्न होगा। अब ये जो एग्जाम सब्जेक्ट का होगा उसमें कैसे क्वेश्चन आएंगे ये भी देख लो, किस हिसाब से क्वेश्चन बनेंगे, क्या तौर तरीका होगा, है ना। थोड़ा सा सब्जेक्ट और देख लेते हैं। सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन, यानी कि सब्जेक्ट में जो क्वेश्चन आएंगे वो कैसे आएंगे, उसका क्या लेवल। तो जो पहला होगा बच्चों वो होगा बेसिक नॉलेज ऑफ सब्जेक्ट। मान लो आपका सब्जेक्ट हम आज अब कौन सा इंट्रोडक्शन दे रहे हैं आपको, Economics. तो Economics की जो है वो बेसिक नॉलेज आपको कितनी शुरुआती, तो ये जो बेसिक नॉलेज होगी ना सेक्शन सी में, ये आपकी जहां 170 क्वेश्चन आएंगे बेसिक सब्जेक्ट, और ये होती है आपकी छठी से लेकर जो बेसिक नॉलेज है वो आएगी दसवीं तक, क्लास नौवीं से लेकर दसवीं तक। और किस पर, एनसीईआरटी, सारा एनसीईआरटी बेस होगा और इसमें 35% पार्ट होगा और 35% 170 में से, तो 35% 170 में से लगभग आपके इसमें 70 क्वेश्चन बन जाएंगे बच्चों। अब सेक्शन सी में जो 35% पार्ट आएगा 170 क्वेश्चनों में से, तो लगभग 70 क्वेश्चन इसके बन जाएंगे। तो ऐसे आपके क्वेश्चन बनेंगे। तो section C basic knowledge of subject 11th 10th और बल्कि नौवीं दसवीं एंड ग्यारहवीं बारहवीं, ये सारे आएंगे इसमें, यानी कि नौवीं से लेकर बारहवीं तक बेसिक। दूसरा आएगी बच्चों इसमें मॉडरेट। मॉडरेट नॉलेज का मतलब होता है मध्यम स्तर की। एक है बेसिक और एक है मध्यम स्तर की। मध्यम स्तर में थोड़ा सा हाई लेवल की तरफ चलना शुरू हो जाएगा सब्जेक्ट। इसमें आपका आएगा जो एनसीईआरटी है वो फोकस होगी 11th 12th, pure 11th and 12th standard और एनसीईआरटी, यानी कि ग्यारहवीं बारहवीं की एनसीईआरटी। उसमें क्या है, नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं, इसमें प्रॉपर आपकी ग्यारहवीं बारहवीं हो जाएगी और इसमें बीस परसेंट क्वेश्चन आएंगे, यानी कि लगभग चालीस क्वेश्चन आएंगे दो सौ में से। ठीक। तीसरा आ जाता है हायर सब्जेक्ट नॉलेज, यानी कि थोड़ा सा हाई लेवल पर आपको पढ़ाएंगे। Higher level subject, higher level में आ जाएगा बच्चों कौन सा कौन सा पार्ट आएगा, इलेवन ट्वेल्थ तो है ही एनसीईआरटी का। अब इसमें भी क्या चेंज कर देंगे कि हायर लेवल में एनसीईआरटी टॉपिक इलेवन ट्वेल्थ, फिर डिफिकल्टी पार्ट ऑफ ग्रेजुएशन, यानी कि eleventh and twelfth NCERT plus difficult graduation, यानी कि ग्रेजुएशन में जो डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट के आस्पेक्ट हैं, थोड़ा सा जब Economics की बात करते हैं तो इसमें एक्सेलरेशन आ जाएगा, है ना, मल्टीप्लायर आ जाएगा। इलेवन ट्वेल्थ में आपका एक्सेलरेशन और मल्टीप्लायर उस लेवल का नहीं आता जो ग्रेजुएशन में आता है। मॉनेटरी पॉलिसी, फिस्कल पॉलिसी उसी लेवल की आ जाएगी। फोर्थ है proficient knowledge of subject, proficient level knowledge, proficient का मतलब होता है कौशल, कुशल यानी कि स्किल वाले, यानी कि थोड़ा सा आपको प्रैक्टिकल ज्ञान मिले। इसमें आपका क्या आ जाएगा कि जो ग्रेजुएशन वाला पार्ट है ना, इसमें भी परसेंटेज है आपका, इसमें है हायर में भी बीस परसेंट, यानी कि चालीस परसेंट क्वेश्चन आएंगे इसमें, बीस परसेंट यानी कि चालीस क्वेश्चन यहाँ से आ जाएंगे। जो ये प्रोफिशिएंट लेवल है इसमें भी आपका इलेवेंथ सॉरी इसमें आएगा आपका graduation plus post graduation level के क्वेश्चन होंगे थोड़े से, कि जहां आपने सब्जेक्ट स्पेशलाइजेशन किया पोस्ट ग्रेजुएशन में उससे, और ये पार्ट होगा आपका दस परसेंट यानी कि बीस क्वेश्चन ये होंगे आपके। तो सत्तर प्लस चालीस एक सौ दस, एक सौ दस प्लस चालीस एक सौ पचास, एक सौ बीस सत्तर, यानी कि टोटल आपके हो गए एक सौ सत्तर क्वेश्चन। ये है बच्चों आपका सब्जेक्ट का पैटर्न। तो आपको कहाँ ज़्यादा फोकस करना, सारा एनसीईआरटी, यानी कि डेढ़ सौ क्वेश्चन तो आपको एनसीईआरटी और ग्रेजुएशन से आएंगे और बीस क्वेश्चन ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन से आएंगे। अब ये क्यों बता रहा हूं मैं, क्या रीजन है बताओ ये रीजन क्या है, मामला क्या होता है, किस लिए बताया जाता है, क्या कहानी है और क्यों बताया जाता है? आप बता सकते हो ये चीज़ें कि किस लिए बताई जाती हैं? अच्छा, ये जो मैंने बताया था एक इस पार्ट में आपको मैंने बताया था कि ये वाला पार्ट में कि एजुकेशन साइकोलॉजी एंड पेडागोजी 2020 के नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, एक मैंने कहा था कि इंटरेक्शन क्यों ज़रूरी है। मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप बता रहे हो कि इंटरेक्शन ज़रूरी क्यों। पॉल फ्रेरे एक ब्राज़ील के साइकोलॉजिस्ट और दर्शन शास्त्री हुए। पॉल फ्रेरे ने कहा था कि क्लास में चुप्पी की संस्कृति नहीं होनी चाहिए। चुप्पी की संस्कृति का मतलब क्या है बच्चों? देखो, पुराने ज़माने में काला अक्षर भैंसरा, न कोई बुक में एक्टिविटी थी, न कोई रंगीन पेज थे, सारे हमने तो भाई वो सफ़ेद बुक और काले प्रिंट वाले अक्षर, ये चीज़ें चलती थी, है ना। किसी भी प्रकार का कोई कलरफुल पेज नहीं आता था। आज के ज़माने की बुक और हमारे ज़माने की बुक दिन रात स्लेट बत्ती लिखी कभी? आज कल कल हमने मेट्रो में देखा तो एक माँ अपने बच्चे को होमवर्क करा रही थी, किसके ऊपर? पैड के ऊपर। डिजिटल एजुकेशन का भाई डिजिटलाइजेशन हो गया। ये डिजिटलाइजेशन कैसे हुआ, किस तरह हुआ है डिजिटलाइजेशन? आप दस रुपए का एक कोई भी सामान खरीदते हो, अभी फ्रांस के गणतंत्र पे, हमारे गणतंत्र फ्रांस के राष्ट्रपति आए थे मैक्रोन, तो उन्होंने चाय पी थी, और डोली चाय वाला है ना, ये किससे क्यों सुनाता है टीचर? ये डोली चाय वाले सुनते हो भाई? फेसबुक का जमाना है, ट्विटर है ना, ये सारे जमाने हैं। इस जमाने में आजकल के बच्चे तो जानते ही नहीं ना, जन्म लेते ही बच्चे इंटेलिजेंट हो रहे हैं आजकल के। अब तीन साल का बच्चा वो फोन के बिना खाना ही नहीं खाता। उसका साइंटिफिक नेगेटिव इफेक्ट भी है। बच्चों की जो पुतलियां होती हैं ना, वो सिकुड़ रही हैं और बच्चा बोलना कम सीख रहे हैं, क्योंकि वो फोन में लगे रहते हैं, सुनेगा ही सुनेगा, बोलेगा नहीं। तो आपके तो चार कौशल है, लिखना, पढ़ना, सुनना, बोलना, वो चारों कौशल तो अधूरे रह गए, मोबाइल से काम चल रहा है। यही तो है साइकोलॉजी। और साइंटिफिक रीजन की आंखों की जो पुतलियां आंखें भीड़ी हो गई हैं, छोटी हो गई हैं, तो यानी कि दृष्टि संबंधी रोग हो जाएंगे। तो डोली चाय वाला फेमस हो गया, सोशल मीडिया का जमाना है। तो डिजिटलाइजेशन क्या मामला, ये यूं ही हो गया क्या? इसके लिए सैटेलाइट छोड़ी गई होंगी, हम्म सैटेलाइट से कम्युनिकेशन सेटअप बना होगा, उपग्रह भेजे होंगे, उपग्रह के लिए रिसर्च एंड डेवलपमेंट हुई होगी, वो डेवलपमेंट एंड रिसर्च किसने की होगी? इसरो ने की होगी। इसरो ने आज तक क्यों नहीं की? साठ साल हो गए, क्या मामला था? पैसे भी तो चाहिए, पैसे कहाँ से आएंगे रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए? फैसिलिटीज़ कहाँ आएंगी, टेक्निकल कहाँ आएगा, इंस्ट्रूमेंट कहाँ से आएंगे, बजट से पैसे से बजट कहाँ से आएगा, पैसा कहाँ से आएगा, कलेक्शन से कलेक्शन कहाँ से आएगा, टैक्स से।
और टैक्स किस पे लगेगा? आप पर और हम पर। कौन लगाएगा? सरकार लगाएगी। क्यों लगाएगी? जन कल्याण के लिए लगाएगी, लोगों की सैलरी के लिए लगाएगी, देश के डिफेंस के लिए लगाएगी, देश में रोड, बिजली, पानी के लिए लगाएगी। जुड़ गया ना सारी चीजें। तो ये जो डिजिटलाइजेशन का जमाना है जिसमें आप अब ऑनलाइन पढ़ रहे हो, लाइव पढ़ रहे हो, आने की भी जरूरत नहीं है। लेकिन इसमें इंटरेक्शन का मैंने एक शब्द यूज किया था, चुप्पी की संस्कृति। पॉल फ्रेरे ने क्या कहा, देखो मैं कहां तक घुमा लाया आपको, कहां इसरो, साइंस, टेक, डिजिटलाइजेशन और चुप्पी की संस्कृति, पॉल फ्रेरे, ब्राजील, कहां तक जुड़ गया। सारी चीजें आपस में जुड़ी होती है ना। साइकोलॉजिस्ट थे ब्राजील के, तो पुराने जमाने में काला अक्षर भैंस बराबर, सिंपल सी बुक थी, न कोई डायग्राम, न कोई चित्र, न कोई कलरफुल पेज, न कोई एक्टिविटी। बच्चे साइलेंट लर्नर होते थे। आपने कोई क्वेश्चन, बैठ जा चुप, बन रहा है हीरो तेरा, बनाओ हीरो, तेरी खाल उतार दूंगा मैं, चुप बैठ जा, बेचारा चुप। कोई डाउट, अब एक को डांट मार दी, मान लो विकास को डांट मार दी और अमन बैठा है, अमन की हिम्मत नहीं है वो पूछ ले मेरे से, जी एक बार गुरु जी ये बताइयो, अच्छा टीचर से पूछेगा। तो वहां इस टाइप का जमाना था, टीचर आया पढ़ा के चला गया, समझ में कक्खा नहीं आया, पूछने की हिम्मत थी नहीं, क्योंकि तुम पूछो टीचर को पहले डर लग रहा कहीं ऐसा ना पूछ ले कि जो मुझे ना आए, तो टीचर डांट के बिठा देते थे, चुप। तो ये क्या वन वे टीचिंग हुआ। दूसरा, टीचर कोई विवाद ना करे, डिस्कस ना करे, कोई बहस ना करे क्लास में, किसी प्रकार का वार्तालाप ना करे, कोई चुटकुला, कहानी, किस्सा, कोई वार्तालाप, कोई दृष्टांत कुछ तो सुनाए। बच्चे को नॉर्मल करो भाई क्लास में, तुम डिक्टेटरशिप थोड़ी हो, तुम टीचर हो। अब यहां पर बच्चा ऐसा फ्रीली बैठे क्लास में कि टीचर लगे कि ये तो मेरा दोस्त है, इसलिए तो टीचर को दोस्त कहा गया। लेकिन दोस्त ऐसा भी नहीं कि बच्चे कंधे पर बैठ जाएं, क्योंकि क्लास का अनुशासन करना भी टीचर का काम होता है। तो बच्चों को कितनी ढील देनी है कि वो उत्पात न मचाएं, क्लास का बेड़ा गर्क न कर दे शोर मचा मचा के। तो क्लास को रेगुलेट करना टीचर को इससे आता है, साइकोलॉजी से, कि किस मनोदशा में बच्चे हैं। छह साल का बच्चे का शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक, बौद्धिक विकास कैसा होता है, दस साल के बच्चे का कैसा होता है, पंद्रह साल के बच्चे का कैसा होता है, शैशव अवस्था है, बाल्य अवस्था, युवा अवस्था, प्रौढ़ अवस्था, उस दौरान क्या सिलेबस हो, कैसे पढ़ाया जाए, ये होता है पेडागोजी। ये चुप्पी की संस्कृति पेडागोजी में है। तो पॉल फ्रेरे कहते हैं कि अध्यापक चुप्पी की संस्कृति तोड़े। मैं प्रश्न पूछूं तो आप उत्तर दो, आप प्रश्न पूछने के लिए लालायित रहो और मैं उत्तर दूं, आपको रोकूंगा नहीं, टोकूंगा नहीं, आपको पूरा फ्रीली माहौल दूंगा कि जो टॉपिक पढ़ा रहा हूं उससे आपको समझ में नहीं आया तो बेटा निसंदेह उसी वक्त पूछना, जी ये समझ में नहीं आया दोबारा बताओ।
और आपने कोई क्वेश्चन पूछ लिया मेरे पढ़ाते हुए, बीच में मत बोल, पूरा ना पूरा ना होने दी टॉपिक, बीच में मत बोल, जाहिल गवार, तो बच्चा तो बैठ जाएगा। फिर तो टीचर ही टीचर बोल रहा है। तो one way teaching is not the way of best teaching, यानी कि एक ही अध्यापक ही अध्यापक पढ़ाता रहे और बच्चे कुछ पूछे ना, संकोच हो, डाउट हो, डर हो, बच्चों को पता ही नहीं क्या कि अध्यापक बताएगा या डांट मारेगा, तो वो वन वे टीचिंग होगी, यानी कि नो इंटरेक्शन, और without interaction class is zero according to psychology. तो ये चीजें आपको इसमें पढ़नी होती है। एनसीईएफ क्या बता रहा है, बच्चों की अंतःक्रिया, बच्चों की गतिविधियां बढ़ाओ, बच्चे इन्वॉल्व हो, सिर्फ शरीर से यहाँ बैठे हो, घर में काजू कतली रखी है और बच्चे के दिमाग नहीं चल रहा है यार इस टीचर के कब पीछा छूटेगा, घर जाऊं छुट्टी हो काजू कतली खाऊं, तो दिमाग तो काजू कतली में घुमा और मैं यहाँ पर आपको बजट पढ़ा रहा हूँ, फायदा क्या है ना। <laughs> तो काजू कतली से बाहर आओ, मिठाई से बाहर आओ, समोसे कचौरी से बाहर आओ, क्लास में बैठे रहो। इसलिए मुझे पेडागोजी और साइकोलॉजी का ज्ञान होना चाहिए कि बच्चों को मैं कैसे, एक तो टीचर आपके ज़माने में कभी वो टीचर याद होगा आपको कि टीचर आने से पहले माथे में त्योरी, अरे यार ये आ गया, ये कुटाई करेगा, कॉपी चेक करेगा। एक टीचर वो था जो बड़ा हंसगुल्ला करके क्लास को मज़ेदार पढ़ा के आपको बोले, आप इंतजार करो यार फलाने टीचर की क्लास आएगी, मज़ा आएगा। होता था ऐसा कुछ? ये सारा इसी का नॉलेज है। तो डिजिटलाइजेशन का मतलब इंटरेक्शन, इंटरेक्शन का मतलब जो ऑनलाइन सेटअप है ये, इसमें वो तो इंटरेक्शन नहीं होता जो ऑफलाइन क्लास में होता है, लेकिन हम कोशिश फिर भी करते हैं कि आपको मज़ा आए क्लास में, आप पढ़ोगे तो समझ में आए, हैं। तो अब ये तो हो गया एग्जाम पैटर्न। अब हम बात करते हैं सिलेबस ऑफ Economics. तो क्या चीज़ें थी और किस हिसाब से आपको मैंने समझाई कि चुप्पी की संस्कृति कैसे काम करती है। सिलेबस ऑफ Economics बेसिकली बच्चों, एक तो होता है ट्रेडिशनल। अब Economics की में हम आपका इलेवेंथ ट्वेल्थ की बात करेंगे, है ना, तो इलेवेंथ हो या ट्वेल्थ हो या एनसीईआरटी हो, तो यानी कि नाइन्थ क्लास से लेकर tenth, eleventh, twelfth, UG and PG, ये सारी चीज़ें कवर करें, ठीक, लेवल बढ़ता जाएगा। इसमें थोड़ा सा तो हमने क्या पढ़ना पड़ता है, सांख्यिकी, हल्की सी सांख्यिकी पढ़नी पड़ेगी, ज़्यादा स्टेटिस्टिक्स, है ना। क्या आप बता सकते हो भारत में who is the father of statistics, कौन है भारत में सांख्यिकी का जनक, जानते हो क्या मामला है?
और सांख्यिकी में आता है हमें जैसे थोड़ा सा डाटा क्या है, प्रेजेंटेशन क्या है, डाटा सर्वे क्या होता है, कैसे यूज किया जाता है, मीन मीडियन मोड क्या है, ये सारी चीज़ें थोड़ी बहुत इसमें आती हैं। ज़्यादा डिटेल में हम इसमें नहीं पढ़ेंगे। क्वेश्चन आपके ज़्यादा कहाँ से आते हैं, ये मुश्किल से आपका टेन परसेंट भी क्वेश्चन नहीं आएंगे इससे, मुश्किल से पाँच परसेंट क्वेश्चन आते हैं। पाँच परसेंट का मतलब हुआ भाई दस एक क्वेश्चन बस। बाकी जो आपका आता है बेसिकली वो ट्रेडिशनल जो सब्जेक्ट कवरिंग है वहां से आता है, और ट्रेडिशनल में आपका आता है दो, माइक्रो एंड मैक्रो सब्जेक्ट। ये दो विषय ऐसे हैं जहां आपके क्लियर होते हैं। माइक्रो शब्द पहली बार किसने यूज किया, माइक्रो और मैक्रो का मीनिंग क्या है, माइक्रो और मैक्रो में डिफरेंशिएट किसने किया, मैक्रो वर्ड फेमस किसने किया, क्यों किया, कैसे किया, ये सारी चीज़ें हम इनमें समझाएंगे। तो थोड़ा सा हम सिलेबस देख लेते हैं कि माइक्रो में क्या आता है और मैक्रो में क्या आता है। थोड़ा सा क्लासिफिकेशन हम करेंगे ताकि आपको पता चल जाए कि क्या-क्या पढ़ना है। ठीक, ये बेसिक सबको पता है कि भाई किसी एक यूनिट का स्टडी करना, किसी एक इकाई का अध्ययन करना माइक्रो होता है और कंप्लीट इकोनॉमी की अध्ययन करना मैक्रो होता है। ये थोड़ा सा डिटेल में हम आगे भी बताएंगे। लेकिन माइक्रो में जो एग्जाम में है, जैसे आपका एग्जाम पैटर्न है, तो उसी हिसाब से हम क्या करेंगे, उपभोक्ता व्यवहार, behaviour study of a consumer. तो मीनिंग क्या है, स्कोप क्या है, what is economy, central problem क्या है, वो तो सारी चीज़ें आएंगी ही माइक्रो Economics में। लेकिन जो सब्जेक्ट या टॉपिक्स हैं वो कैसे, एक तो ये पढ़ना है। तो उपभोक्ता व्यवहार, उपभोक्ता व्यवहार में हम क्या पढ़ते हैं भाई, आप कोई चीज़ खरीदना चाहते हो तो आप चाहते हैं कि सस्ती से सस्ती मिले, और मैं बेचने वाला हूँ, मैं चाहता हूँ कि एक दिन में करोड़पति बन जाऊँ, दोनों की तो नहीं चलेगी ना। तो कंज्यूमर बिहेवियर में हम क्या पढ़ते हैं, डिमांड एंड सप्लाई, मांग और पूर्ति क्या है, ठीक है, लॉ ऑफ डिमांड क्या है, ये सारी चीज़ें हम कंज्यूमर बिहेवियर में पढ़ेंगे कि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम क्या है, है मार्जिनल यूटिलिटी क्या है, सीमांत उपयोगिता, कि मार्जिनल यूटिलिटी क्या है, सीमांत उपयोगिता क्या है, इसमें आपकी घटती सीमांत उपयोगिता, कुल उपयोगिता, उपयोगिता किसे कहते हैं, कितने प्रकार की होती है, चार्ट क्या है, कैसे क्वेश्चन बनते हैं, ये टॉपिक सारा इसमें आएगा। और इसी में आ जाएगा आपका टाइप्स ऑफ गुड्स, वस्तुओं के प्रकार क्या होते हैं, जैसे इंफीरियर गुड्स क्या हैं, गिफन गुड्स क्या हैं, हैं इस टाइप से। दूसरा इसी में पढ़ते हैं हम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, मांग की लोच क्या है, elasticity of demand and supply, मांग और पूर्ति की लोच क्या है, कि एक कंज्यूमर और एक प्रोड्यूसर कैसे और कब कितनी माल बेचना चाहेगा और खरीदना चाहेगा या मांग क्या करेगा। तो यहाँ कंज्यूमर इक्विलिब्रियम एंड डिमांड के पॉइंट ऑफ व्यू से, हाँ इसी में हम जैसे इंडिफरेंस कर्व क्या है, उदासीनता वक्र सिद्धांत क्या है, कंज्यूमर बजट क्या है, बजट लाइन क्या है। जब आपके पास है ही सौ रुपये तो आपको आलू भी लेने हैं, प्याज भी लेने हैं, तो उसका कैसे यूज करोगे। या फिर कोई खाने की वस्तु डायरेक्ट फर फ्रूट लेने हैं तो केले भी लेने हैं, सेब भी लेने हैं, सौ रुपये हैं, उसका कैसे यूज करोगे। तो market demand, demand schedule, demand करो, लॉ ऑफ डिमांड, ये सारा आपका उपभोक्ता के व्यवहार में आ जाता है। ठीक है, हम अब माइक्रो का ही करेंगे कि कैसे आपके क्वेश्चन बनते हैं। तो indifference curve theory, indifference curve यानी कि उदासीनता वक्र क्या है, और इसमें आपके दोनों थ्योरी आ जाएंगी, कौन सी कौन सी इंडिफरेंस में, एक आपका कार्डिनल और एक ऑर्डिनल। कार्डिनल किसने दी और ऑर्डिनल किसने दी। तो ऑर्डिनल थ्योरी क्या है, कार्डिनल थ्योरी क्या है, ये सारी उपयोगिता से संबंधित है, जिसमें इंडिफरेंस कर्व का रोल आ जाएगा। क्लियर, ये सारी। अब प्रोड्यूसर बिहेवियर तो कंज्यूमर आ गया, तो दूसरा आपका क्या आ जाएगा, उत्पादक का व्यवहार। एक उपभोक्ता का व्यवहार, एक उत्पादक का व्यवहार। तो उत्पादक में आपका क्या आ जाएगा, जैसे एक प्रोड्यूसर क्यों उत्पादन करे, कहाँ उत्पादन करे। जैसे आप यहाँ कोचिंग में एडमिशन ले रहे हो, आपकी डिमांड होगी कि मुझे कहाँ एडमिशन लेना, और मैं पढ़ा रहा हूँ, ये होगी सप्लाई। तो मैं कितनी फीस लूँ आपसे, आप कितनी फीस दो, ये सारी चीज़ें एग्जाम्पल से मैं समझाएंगे आपको। उत्पादक के व्यवहार में आपका क्या आ जाएगा, प्रोडक्शन फंक्शन, ठीक है, कॉस्ट फंक्शन, रिवेन्यू फंक्शन उत्पादन फलन क्या है, लागत फलन क्या है, आय फलन क्या है, कितने प्रकार के होते हैं, हैं जैसे इसमें हम पढ़ेंगे जैसे मार्जिनल कॉस्ट, जब प्रोडक्शन फंक्शन की बात करेंगे तो total production, marginal production, average production में क्या संबंध है। ऐसे ही जब कॉस्ट की बात करें total cost, marginal cost, average cost में क्या संबंध है। ऐसे ही टोटल रिवेन्यू, मार्जिनल रिवेन्यू और एवरेज रिवेन्यू में क्या कोरिलेशन है आपस में, इनमें शट डाउन पॉइंट क्या होता है, ब्रेक इन पॉइंट क्या होता है, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन पॉइंट क्या होता है, ये सारी चीज़ें इसमें पढ़ी जाती हैं माइक्रो में। और फिर थर्ड हम इसमें पढ़ते हैं बच्चों, जो आपका सिलेबस दे रखा, मार्केट एंड टाइप्स, कि बाजार क्या है और उसके प्रकार क्या हैं। जैसे perfect competition, imperfect competition, perfect और इम्परफेक्ट में क्या डिफरेंस है, मोनोपोलिस्टिक और मोनोपोली में क्या डिफरेंस है, ड्यूओपोली क्या है, मोनोस्पोनी क्या है, ये सारी मार्केट आपकी इसमें पढ़ी जाएंगी। तो मोस्टली आपके ये तीन पार्टीशन है, प्राइस सेलिंग क्या, प्राइस ये आपके तीन पार्ट दे रखे हैं। इसमें फिर आगे आपका फैक्टर प्राइसिंग थ्योरी नहीं है, फैक्टर प्राइसिंग भी हम थोड़ा सा पढ़ा देंगे, साधन कीमत सिद्धांत। ये आपके बेसिकली तीन मेन टॉपिक हैं, मार्केट, उत्पादक का व्यवहार और उपभोक्ता का व्यवहार। क्लियर। अब बात करते हैं थोड़ा सा मैक्रो, मैक्रो इकोनॉमिक। ठीक, अब <clears throat> मैक्रो इकोनॉमिक जो है इसको भी हम दो भागों में बांटेंगे। एक आपका प्रॉपर बेसिक सब्जेक्ट और एक आपका इंडियन इकोनॉमी रिलेटेड, यानी कि उसका भारतीय अर्थव्यवस्था से कैसे कोरिलेशन है। तो मैक्रो इकोनॉमी में तो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट होता है बच्चों, वो आपका बेसिक सब्जेक्ट में आएगा। जैसे नंबर एक, नेशनल इनकम एंड एस्पेक्ट, राष्ट्रीय आय और उसकी अवधारणा। जैसे इसमें हम पढ़ेंगे कि भाई जीडीपी क्या होता है, नाम सुना होगा ना आपने, जीएनपी क्या होता है, एनएनपी क्या होता है, जीवीए क्या होता है, आजकल कौन से कंसेप्ट है, फैक्टर कॉस्ट पे क्या है, मार्केट कॉस्ट पे क्या है, और अदर कंसेप्ट में जैसे प्राइवेट इनकम क्या है, पर्सनल इनकम क्या है, और आपका डेप्रिसिएशन क्या है, एब्सोल्यूशन क्या है, ये सारी चीज़ें हम इसमें क्लियर करेंगे। तो राष्ट्रीय आय, basic concept, capital goods, final good, intermediate goods, domestic boundary, ये सारे मामले इसमें आएंगे नेशनल इनकम में। दूसरा जो आप इसमें पढ़ोगे बैंकिंग एंड मॉनेटरी पॉलिसी, यानी कि मुद्रा नीति क्या है, कौन बनाता है, बैंक क्या है, फाइनेंस इंस्टीट्यूशन क्या है, वो सारी। तीसरा आएगा इसमें आपका टैक्स एंड बजट, ये आएगा आपका फिस्कल पॉलिसी। ठीक, ये सारी चीज़ें आपकी इसमें धीरे धीरे जुड़ती जाएंगी। यानी कि बैंकिंग और मनी, मनी के टाइप क्या है, मनी की शुरुआत कब हुई, किसने शुरू की, है ना, फुल रिप्रेजेंटेटिव मनी क्या, फुल बॉडी मनी क्या, फिएट करेंसी क्या है, ये सारी चीज़ करेंसी और मनी में क्या डिफरेंस है, टोटली डिफरेंट डीप लेवल पे आपको पढ़ाएंगे। तो आरबीआई कैसे काम करता है, फाइनेंस मार्केट कैसे काम करती है, सेबी क्या है, शेयर मार्केट कैसे काम करती है, ये सारी चीज़ें मनी एंड बैंकिंग में आता है। ऐसे ही टैक्स, कितने प्रकार के टैक्स होते हैं, बजट कितने प्रकार के होते हैं, क्या सिस्टम है, फाइनेंस बिल क्या होता है, मनी बिल क्या होता है, कैसे कोरिलेटेड आपस में, ये सारी चीज़ें इसमें करेंगे। फोर्थ है हम world trade and BOP, balance of payment. इसमें हम बैलेंस ऑफ पेमेंट का मतलब क्या है कि हम क्या निर्यात करते हैं, क्या आयात करते हैं, कितना हमारा विश्व व्यापार में हिस्सा है, ये आपका पता है। ये सारी चीज़ें किससे जुड़ जाएंगी, धीरे धीरे इंडियन इकोनॉमी से जुड़ जाएंगी। फिफ्थ है इसमें वर्ल्ड लेवल ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि विश्व स्तर के जो संगठन हैं, खासकर हम इसमें तीन संगठन पढ़ते हैं बच्चों, WTO, World Trade Organization, IMF, Indian Monetary International Monetary Fund और आपका वर्ल्ड बैंक। ये तीन संगठन तो हमें पढ़ने ही पढ़ने होते हैं। कैसे काम करते हैं, बॉडी क्या है, क्या लक्ष्य है, कब बने, क्या इतिहास है, क्यों बने, किस Economics ने सलाह दी, ये सारी चीज़ें हम इसमें पढ़ें। तो वर्ल्ड ट्रेड, ठीक। अब थोड़ा सा जब इनकम और अनएम्प्लॉयमेंट की बात, एम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं तो इसी में आपका आ जाएगा aggregate demand and aggregate supply क्या होता है, समग्र मांग और समग्र पूर्ति किसे कहते हैं, इसके कंसेप्ट क्या है, ठीक। और इसी में हम आगे जोड़ते जाएंगे। चलो हम इसी में भी मान लो सिक्स्थ पॉइंट इसी में हम कर दें, इसी को जोड़कर, तो कंज्यूमर या कंजप्शन एंड इन्वेस्टमेंट, कि उपभोग और निवेश किसे कहते हैं, उसमें एग्रीगेट डिमांड का कंसेप्ट क्या है, एग्रीगेट सप्लाई का कंसेप्ट क्या है, और इसी में आ जाएगा balance before full employment level और बैलेंस आफ्टर फुल एम्प्लॉयमेंट क्या होगा, केन्स की क्या अप्रोच थी, पोस्ट केन्जिन की क्या अप्रोच थी, प्री केन्जिन की क्या अप्रोच थी, ये सारी चीज़ें हम इसमें क्लियर करेंगे बच्चों। तो एक्सेस डिमांड हो जाए तो इसमें फिर जब डिमांड और कंसेप्ट की बात करें तो हम फिर इसमें ये भी पढ़ेंगे इन्फ्लेशन एंड डिफ्लेशन, कि जब एक्सेस डिमांड हो जाए, एक्सेस सप्लाई हो जाए तो इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन का मामला क्या होता है। तो गवर्नमेंट बजट हो गया, इन्फ्लेशन डिफ्लेशन हो गया, मनी सप्लाई हो गई, टैक्सेस हो जाएंगे, स्पेंडिंग हो जाएंगी, सब चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर इन मैकेनिज्म यानी कि निवेश गुणक, ये सब कंजप्शन और इन्वेस्टमेंट पढ़ेंगे ना, तो इसी में MPC, APC, acceleration, invest, multiplier, ये सारी चीज़ें आती जाएंगी। Clear. Meaning of full employment क्या होता है, अब इन्हीं को हम इंडियन इकोनॉमी से जोड़ेंगे ना ये सारी चीज़ें, तो इसमें आ जाएगा जैसे फाइव ईयर प्लानिंग, ठीक है। दूसरा आ जाएगा अनएम्प्लॉयमेंट एंड पावर्टी, बेरोजगारी और <clears throat> गरीबी क्या है। तीसरा इसमें आ जाएगा इकोनॉमिक रिफॉर्म, कि भारत के अंदर जो रिफॉर्म्स हुए हैं वो क्या माने जाते हैं, और इकोनॉमिक रिफॉर्म में लगभग 1991 के रिफॉर्म सबसे ज़्यादा पूछे गए, आर्थिक सुधार जिसको हम कहते हैं। तो इकोनॉमिक रिफॉर्म आ जाएगा, बैलेंस ऑफ पेमेंट आ जाएगा, ठीक। भारत के अंदर जो उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद और थोड़ा सा हम फॉरेन ट्रेड आस्पेक्ट भारत का पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे आएगा, फाइव ईयर प्लान हो ही गया, पॉलिसी ऑफ एग्रीकल्चर, थोड़ा सा हम एग्रीकल्चर की हम बात करेंगे तो एग्रीकल्चर की बात करेंगे तो इसमें ग्रीन रिवोल्यूशन कैसे आई, ठीक है, एमएसपी क्या होता है, कैसे निर्धारित, क्योंकि किसान मूवमेंट का मामला है, तो एमएसपी कौन निर्धारित करता है, क्या तरीका होता है एमएसपी निर्धारित करने का, हम्म जी। और ऐसे ही जैसे अब जीएसटी क्या है, जब बात करेंगे तो जीएसटी भी आएगा, गुड्स सर्विस टैक्स स्ट्रक्चर क्या है, इसमें नंबर होता है वो क्या काम होता है, जीएसटी आईएन क्या होता है, कैसे निर्धारित होता है। डिमोनेटाइजेशन एक, अब जैसे डिमोनेटाइजेशन, जीएसटी एंड डिमोनेटाइजेशन, अब डिमोनेटाइजेशन की हम थोड़ा सा उस लेवल पर लेके जाएंगे जो आपका हाई लेवल पे, इसी को थोड़ा सा हम डिस्कशन करेंगे। और कुछ इंडियन इकोनॉमी में चलते हैं आगे तो हमें और क्या पढ़ना होता है बच्चों, थोड़े से इंडेक्स पढ़ने होते हैं, जैसे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है ना, और पावर्टी इंडेक्स या मल्टीपल पावर्टी इंडेक्स बोलते हैं, एम पी आई आई। ये क्या होते हैं, कुछ बेसिक इंडेक्स होते हैं जहाँ से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बाकी तो <clears throat> करंट में चला जाएगा, free press freedom index, corruption list index. Basic economic में क्या आएगा, पी क्यू एल आई इंडेक्स क्या है, एच डी आई क्या है, एम पी आई आई क्या है, ये सारे इंडेक्स बताएंगे। और <clears throat> थोड़ा सा इकोनॉमिक ग्रोथ क्या होती है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट क्या होता है, बेसिक डेवलपमेंट के आस्पेक्ट, और सोर्स एंड ग्लोबल वार्मिंग। थोड़ा सा साथ का टॉपिक हम करेंगे डेवलपमेंट, डेवलपमेंट एंड ग्रोथ। जब डेवलपमेंट एंड ग्रोथ की बात करेंगे तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या है, इंक्लूसिव डेवलपमेंट क्या है, ग्लोबल वार्मिंग इस पे क्या फर्क पड़ रहा है, है ना। तो ये जरूरी है। अभी भारत में ऐसे करंट का ही मैं पूछ लें कि जो रिसोर्सेज हैं, ग्लोबल वार्मिंग, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, अभी सी ओ पी क्या, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज है, है ना। यू एन एफ सी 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 का नाम सुना है, United Nation Framework Convention on Climate Change 1994। इसने एक मीटिंग शुरू की थी जो ग्लोबल वार्मिंग के प्रति अवेयर हो, 1995 से उसकी मीटिंग होती है, उसको बोलते हैं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। अभी सी ओ पी 29 होगा तो वो करंट में भी आ गया, Economics में भी आ गया। क्या होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, क्या मामले होते हैं, भारत उसके प्रति कितना प्रतिबद्ध है, पेरिस कन्वेंशन क्या है, है ना, प्रथम पृथ्वी सम्मेलन क्या है, द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन क्या है, एजेंडा 21 क्या है, ये सारी चीजें इसमें आती हैं। तो थोड़ा सा भारत के कंपैरिजन करेंगे कि जैसे एच डी आई हम पढ़ेंगे तो चाइना, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका के साथ हमारा क्या सिस्टम है। ऐसे ही हंगरनेस की बात करेंगे, ग्लोबल हंगरनेस इंडेक्स की बात करेंगे तो ईरान, जहां रोज सीरिया, ईरान, आपको पता फ्रीडम इंडेक्स में भारत की ज़्यादा फ्रीडम दिखा रखी ईरान में, ऐसा है क्या? तो यहाँ कुछ चीज़ें समझने की भी होती हैं कि असलियत क्या है। तो भुखमरी जब कोरोना के अंदर मामला खराब हुआ, अब रसिया यूक्रेन का वार चल रहा था, रसिया यूक्रेन दुनिया भर में 60% गेहूं की सप्लाई करते हैं, उसके बाद मिस्र होता है, चाइना होता है। अब उससे पहले देखो तो कई बार होता है, मतलब जो कुछ होता है अच्छे के लिए होता है। अरे सर ऐसे कैसे बोल रहे हो? देखो कोरोना वार और प्लस कोरोना प्लस ये रसिया यूक्रेन वार, इसके कारण क्या होता है, चाइना की सप्लाई तो रुक गई, फूड चेन सिस्टम, चाइना तो वैसे ही मामला खराब, कोरोना के कारण बदनाम हो गया, और रशिया रशिया यूक्रेन वार के कारण क्या हुआ, गेहूं की सप्लाई बंद हो गई। अमेरिका बोला इंडिया को गेहूं भेज दे भाई, गेहूं भेज दे, डब्ल्यूटीओ गेहूं भेज दे, आईएमएफ गेहूं भेज दे, यूरोप के लोग भूखे मर रहे हैं। उससे पहले भारत के गेहूं को घटिया गेहूं समझा जाता था, लेकिन फिर भी हमने वो भेजा गेहूं जो उनको एमएसपी पे नहीं खरीद रखा था। अब आईएमएफ के नियम है कि एमएसपी वाला गेहूं मत भेजो। एमएसपी वाला का मतलब क्या है कि भाई कम कीमत पर आप खरीदोगे, आप बेचोगे तो इसमें फिर यूरोप में लॉस हो जाएगा, इसलिए आप प्लीज वो गेहूं भेज दो जो एमएसपी से बाहर का। इंडिया ने कहा भाई हमारे पास एमएसपी से बाहर का नहीं है, जितना है लेना तो ले लो। थोड़ा बहुत हमने गेहूं सप्लाई कर दिया, क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पर कुछ डिप्लोमेटिक स्टेप उठाने पड़ते हैं। तो पॉलिटी हो, Economics हो, स्ट्रेटेजिक पॉइंट हो, सारे मिल जाते हैं, जिसको हम बोलते हैं जियो पॉलिटिक्स और जियो Economics. तो जब बड़े लेवल पर जाते हैं ना बच्चों, तो Economics सिर्फ Economics नहीं रहती, उसमें जियोग्राफिकल कंडीशन भी शामिल होते हैं, उसमें पॉलिटिकल कंडीशन भी शामिल होते हैं, उसमें इंटरनेशनल रिलेशन भी शामिल हो जाते हैं। तो जिस गेहूं के लिए कभी इंदिरा गांधी को निक्सन कहता है आ गए भिखमंगे, 1969 आ गए भिखमंगे गेहूं मांगने। तो 66 में, 66 से पहले की बात, जब इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री नहीं बनी थी, मोरारजी देसाई थे, और 1965 का युद्ध था। 1965 के युद्ध के दौरान अमेरिका ने भारत को चेतावनी दी कि आप पाकिस्तान के खिलाफ सख्त एक्शन न लें, हम उसको समझाएंगे, कोई भी बड़ी कार्रवाई न करें। उस टाइम अमेरिका के राष्ट्रपति, मुझे याद नहीं आ रहा नाम क्या था, उन्होंने बोला कि आपके जो गेहूं भेज रखे ना पीएल चार सौ अस्सी, पीएल चार सौ अस्सी पब्लिक लॉ चार सौ अस्सी, घटिया क्वालिटी का गेहूं जो एक 1961 में एग्रीमेंट बना था अमेरिका का कि गरीब देशों में गेहूं दे दें और बदले में अपने हित के कानून बना लें, वो था पीएल चार सौ अस्सी, जो नेहरू के साथ एक साथ चार साल का एग्रीमेंट होता था। हालांकि दुनिया में एक एक साल का एग्रीमेंट होता था, लेकिन अमेरिका ने भारत की तरफ कुछ ज़्यादा रियायती दिखा दिया था और चार साल का एग्रीमेंट कर दिया था। तो वो पीएल चार सौ अस्सी हमारे यहाँ केरल के पंद्रह नॉटिकल मील दूर खड़ा था, बारह नॉटिकल मील। तो अमेरिकन राष्ट्रपति बोले कि मान रहे हो नहीं मान रहे हो, वरना हम गेहूं उल्टा मंगा लेंगे वापस, देख लो। तो मोरारजी देसाई बोले, लाल बहादुर शास्त्री, सॉरी लाल बहादुर शास्त्री बोले ले जा, गोली हो जाओ यहाँ से, हमें नहीं चाहिए तुम्हारे गेहूं, हम पाकिस्तान को तो ठिकाने लगा देंगे। तो उन्नीस सौ पैंसठ में जब लड़ाई हो रही थी, तो उन्नीस सौ छियासठ में हमें हरित क्रांति की नींव रखी, और वही अमेरिका जो हमसे गेहूं वापस ले गया सिर्फ बारह नॉटिकल मील दूर से, वही अमेरिका, समय का फेर है बच्चों, वही अमेरिका कह रहा है कि गेहूं भेज दो, भूखे मर रहे हैं यूरोप के लोग।
अब उनसे पूछे कि उन्नीस सौ छियासठ में क्या हुआ था, तेरी बड़ी हेकड़ी थी, कहाँ गई वो हेकड़ी अब? तो समय बदलता है बच्चों, कभी भी बड़े बोल नहीं बोलने चाहिए, चाहे वो व्यक्ति हो चाहे दुनिया हो, समझ गए? तो आज वही अमेरिका इंडिया के पीछे पीछे क्यों? सारा इसके कारण, इकोनॉमी के कारण। तो आज ऐसे ऐसे किस्से आपको सुनाएंगे, कहानियां बताएंगे Economics में क्या क्या भारत के साथ घटनाएं घटी, पॉलिटिकल और ज्योग्राफिकल कंडीशन में वो बताएंगे। तो आज की क्लास के लिए इतना ही बच्चों, ये इंट्रोडक्टरी क्लास थी ताकि आपको पता चले तैयारी कैसे करनी है, किस लेवल की करनी है, क्वेश्चन कैसे आए हैं, ये भी सारा डिस्कस करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्लास सही समझ में आई होगी, कैसे तैयारी करनी है, क्योंकि पहला कदम ही अगर हमारा गलत होगा ना बच्चों, तो फिर मंजिल कहाँ से मिलेगी। तो फर्स्ट स्टेप ही आपकी जीत होती है, पहला कदम ही एक्यूरेट हो तो समझ लो आप आधी लड़ाई जीत गए। ठीक है, तो नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप हेल्दी रहिए, स्वस्थ रहिए और खूब मन लगाकर पढ़ते रहिए। धन्यवाद।